हाँ तो one second welcome back dear students. आज की इस वीडियो में हम आपको लेकर के आ गए हैं हमारे जो ऑफलाइन क्लास में जो टेस्ट होता है विद्यार्थी, किसी भी विषय का जो टेस्ट होता है, चाहे वो कोर्स का क्लास, कोर्स क्लास का हो या कंपटीशन क्लास का हो, किसी भी कोर्स क्लास का जो हमारे ऑफलाइन क्लास में जो टेस्ट होता है और उसको हम ऑनलाइन देने के लिए आपको बोले थे। तो आज की इस वीडियो में ट्वेल्थ क्लास का जो केमिस्ट्री है उसका Lecture-1, इस प्रकार से जब जब केमिस्ट्री का होगा तो Lecture-1, Lecture-2, Lecture-3, या फिजिक्स का होगा तो Lecture-1, Lecture-2, 3 करके जहां तक टेस्ट होगा वहां तक आपको वीडियो एकदम डिस्कशन कराया जाएगा। या कंपटीशन का भी हो तो होगा तो Lecture-1, Lecture-2 करके दिया जाएगा, या किसी भी कोर्स का होगा तो आपको Lecture-1, Lecture-2 करके सब्जेक्ट वाइज, सब्जेक्ट के हिसाब से, जैसे केमिस्ट्री का है तो Lecture-1, Lecture-2, physics करेगा तो Lecture-1, Lecture-2, math करेगा तो Lecture-1, Lecture-1, Lecture-2, इस प्रकार से आपको दिया जाएगा। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं केमिस्ट्री का जो हमारे ऑफलाइन क्लास में टेस्ट हुआ था ट्वेल्थ क्लास का, उसका Lecture-1 है। मतलब पहली बार जब टेस्ट हुआ था तो Lecture-1 होगा, दूसरी बार तो Lecture-2 होगा। इस प्रकार से हम आपको इसी यूट्यूब चैनल पर वीडियो देते रहेंगे, चाहे वो कोर्स का हो या कंपटीशन का हो। ठीक है, तो यदि आपको लगता है विद्यार्थी कि इस टाइप का वीडियो आपके लिए लाभदायक होगा, यूजफुल होगा और आने वाले एग्जाम के दिनों में भी आप इस वीडियो को बहुत बार देख सकते हैं, तो आप इस प्रकार का अगर रेगुलर वीडियो पाना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बहुत जल्द आपको लाइव क्लास भी मिलने वाला है इसी प्रकार से। आज तो हम लोग एक मतलब एक वीडियो आपको दे रहे हैं बना करके ताकि आप डिस्कशन कर लें। बहुत जल्द हम आपको जो भी ऑफलाइन क्लास होगा उसको लाइव के माध्यम से देंगे विद्यार्थी। तो आइए आज हमको अब बिना डिले किए केमिस्ट्री का आपको ट्वेल्थ क्लास के केमिस्ट्री का Lecture-1 दे रहे हैं, जो कि पहली बार जो डिस्कशन ऑफलाइन क्लास में हुआ उसका। देखिए क्या क्वेश्चन कहता, आप क्वेश्चन को स्क्रीन पर देखिएगा क्या कहता है क्वेश्चन। क्वेश्चन कहता है कि बीसीसी एक कोष्ठिका में, क्वेश्चन देखिए स्क्रीन पर, बीसीसी एक कोष्ठिका में कुल कणों की संख्या होती है। बीसीसी एकक कोष्ठिका में कुल कणों की संख्या होती है। आपसे बीसीसी है ना, उस, उसमें कुल कणों की संख्या, परमाणु की संख्या आपसे पूछ रहा है, नंबर ऑफ एटम आपसे मांग रहा है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आपसे मांग रहा है कि बीसीसी में क्या होता है ऐसे। ठीक है, तो आपको पता है कि बीसीसी में प्रत्येक कोणों के अतिरिक्त, तो प्रत्येक कोना कहेगा सेला आठ गुना एक बटा आठ होगा और एक केंद्र में भी होता है सेला प्लस एक कर दिए। बात समझ कर रहे हैं ऐसे, एक केंद्र में भी होता है सेला प्लस एक कर दिए हैं, प्रत्येक कोना पर होता है इसलिए आठ गुना एक बटा आठ किए हैं। तो आठ से आठ कट गया विद्यार्थी, तो सिर्फ एक बचा हमारे पास, और यहाँ प्लस एक, तो एक प्लस एक बचा तो जो कि जोड़ेंगे तो कितना होगा दो। मतलब बीसीसी में परमाणु की संख्या जो होती है से दो होती है। आपके पास ऑप्शन होगा बी में आप टिक मार दीजिएगा, आप सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन देख ही रहे हैं। ठीक है, चलिए तो पहला क्लियर हो गया। दूसरा का क्वेश्चन करा कि फ्रेंकल दोष की उपस्थिति में, फ्रेंकल दोष, फ्रेंकल जो डिफेक्ट होता है उसकी उपस्थिति में क्रिस्टल का घनत्व जो होता है वो क्या होता है, घटता है। सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन देखिए, घटता है, बढ़ता है, परिवर्तित नहीं होता है, घटता है या बढ़ता है। ठीक है, इस प्रकार क्वेश्चन आप क्वेश्चन बैंक यदि आपके पास होगा ना तो आप इस टाइप का क्वेश्चन निकाल करके देखिए अपने क्वेश्चन बैंक में इस टाइप का क्वेश्चन आता है कि नहीं आता है से। ठीक है, वही आपके ऑफलाइन क्लास में वही क्वेश्चन को उठा करके टेस्ट दिया जाता है विद्यार्थी, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है। इसीलिए ये वीडियो भी आपका इंपॉर्टेंट है। जो भी केमिस्ट्री का होगा या जो भी फिजिक्स का, जो भी आपको ऑनलाइन डिस्कशन दिया जाएगा वो एकदम इंपॉर्टेंट, एकदम पूरा टॉपिक उठाया जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया जाता है। इसलिए इस वीडियो को एक बार नहीं दो बार आप एग्जाम के दिनों में भी देख सकते हैं, ताकि आपको बहुत ही ज्यादा फायदा होने वाला है। ठीक है, तो आइए क्वेश्चन नंबर दूसरा का मैं कह रहा था कि फ्रेंकल दोष की उपस्थिति में क्रिस्टल का घनत्व क्या होता है बाबू, घटता है कि बढ़ता है कि परिवर्तित नहीं होता है, ये घटता या बढ़ता दोनों क्या होता है। तो आपको मैं बताया था कि फ्रेंकल दोष का जब परिभाषा हम आपको लिखवाएंगे तो लास्ट लाइन लिखवाएंगे फ्रेंकल दोष के, देखिए फ्रेंकल दोष की उपस्थिति में क्रिस्टल का घनत्व जो होता है अप्रभावित रहता है। क्या रहता है, अप्रभावित ना। क्रिस्टल का घनत्व जो होता है फ्रेंकल दोष में क्रिस्टल का घनत्व अप्रभावित होता है। अप्रभावित माने कौन चीज, do not change, परिवर्तन नहीं होता है। तो आप देखिए ऑप्शन में परिवर्तित नहीं होता है, तो आप मार दीजिएगा जो भी ऑप्शन में कौन में है, सी में देखिए परिवर्तित नहीं होता, तो आपका ऑप्शन कौन सा, सी सही हो जाएगा विद्यार्थी, सी देख लीजिए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन नंबर तीसरा का पर देखिएगा, क्या कह रहा है कि तीसरा का में कह रहा है कि NaCl की संरचना में Cl ऋणायन की समन्वय संख्या होती है। ठीक है, समन्वय संख्या अंग्रेजी में कोऑर्डिनेशन नंबर, कोऑर्डिनेशन नंबर बोलेंगे। ठीक है, तो NaCl में Cl जो ऋणायन होता है उसका कोऑर्डिनेशन नंबर हमसे मांग रहा है, तो क्या होगा कोऑर्डिनेशन नंबर, तो आपको पता है Cl का, क्लोरीन का जो होता है कोऑर्डिनेशन नंबर जो होता है वो सिक्स होता है। कितना होता है, सिक्स होता है। ठीक है, या, याद रखना वाला बात है। चलिए तीसरा का तीसरा हो गया, तीसरा तक चौथा देखिएगा। चौथा में करा कि मोललता का ऐसा यूनिट, मोललता ना, मोललता मोलरता दो होता है, मोलेलिटी और मोलेरिटी। तो यहाँ पर मोलेलिटी है, मोलेलिटी का ऐसा ही मात्रक आपसे मांग रहा है, तो मोललता बराबर फॉर्मूला होता है विलय की मोलों की संख्या बटा बिलियन का द्रव्यमान केजी में। सुनिए सुनिए सुनिए, आपसे मोललता ने मांग रहा है जी, तो मोललता में होता है विलय की मोलों की संख्या बटा बिलियन का द्रव्यमान का में, केजी में। तो जब केजी में है तो हो जाएगा मोल प्रति कौन चीज, केजी। मोल प्रति का होगा केजी, ऐसा मात्रक, मतलब मोललता का ऐसा ही मात्रक जो होगा वो मोल प्रति केजी होगा। अगर यहाँ पूछता कि मोलरता का क्या होता तो यहाँ लिखते हैं विलय की मोलों की संख्या बटा बिलियन का आयतन, यहाँ पर हो जाता आयतन, और यहाँ होता लीटर में हो जाता। तो अगर मोलरता, मोलरता का ऐसे मात्रक पूछता तो मोल प्रति लीटर, मोल प्रति का हो जाता है लीटर, लेकिन मोललता है तो द्रव्यमान में है, तो द्रव्यमान केजी में, इसलिए मोललता हुआ। चलिए अगला देखिए, चौथा हो गया क्वेश्चन, पांचवा पर मारते हैं नजर। N two M O two का देखिए क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देखते जाएंगे। N two M O two के विलयन का उदाहरण है, N two एवं O2 के विलयन का उदाहरण है। जब N2 मतलब नाइट्रोजन गैस जिसमें 2 लगता है ना वो गैस होता है, जैसे CO2 carbon dioxide gas, O2 oxygen gas, N2 nitrogen gas, SO2 sulphur dioxide gas, जिसमें 2 लगता है ना विद्यार्थी वो गैस बन जाता है। तो आपसे पूछ रहा है कि N2 एवं O2 के विलयन का उदाहरण है। जब दोनों गैस को मिलाएंगे तो क्या होगा, सिंपल बात है, N2 भी गैस है, 2 लगेगा तो गैस, O2 भी गैस है, तो दोनों गैस है। तो जब दोनों गैस है तो गैसीय विलयन होगा कि नहीं होगा। देखिए ऑप्शन में गैसीय विलयन, द्रव्य विलयन, ठोसीय विलयन, तो आप गैसीय विलयन में मार दीजिएगा। देखिए ऑप्शन में होगा तो गैसीय विलयन में मार दीजिए। चलिए अगला पर मारते हैं नजर। तो आपको छठा क्वेश्चन कहता है, देखिए सी एच थ्री सी है, सी एच थ्री है, बी आर है और सी एच थ्री, इसका आई यू पी ए सी नाम से पूछ रहा, पूछ रहा है। चैप्टर नंबर 10 से हैलो एल्केन और हैलो एरीन जो पढ़े होंगे उससे आपको नाम पूछ रहा है। यहाँ पर क्या नाम है, देखिए इस प्रकार का कभी भी स्ट्रक्चर रहेगा तो उसको नाम दिया जाता है। जहां भी हैलोजन ये लगल रहेगा ना, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, फ्लोरीन, उसको सबसे कम मिलना चाहिए। तो बाबू एनहू से गिनती अगर लिखेंगे तब इसको 2 मिलेगा, एनहू से गिनती लिखेंगे तब इसको 2 मिलेगा। तो इसको नोमेनक्लेचर का है ये चीज, आपको नामकरण करना है तो आपको इसमें नाम बताना है, ठीक है। तो आप बताइए यहाँ पर 2 नंबर में ब्रोमीन है, साला 2 ब्रोमो हो गया। आईयूपीएसी नाम में जो होता है, इसका आईयूपीएसी नाम पूछ रहा विद्यार्थी आपसे, आईयूपीएसी नाम, तो आईयूपीएसी नाम में सबसे पहले हैलोजन का नाम लिखा जाता है। तो 2 नंबर में ब्रोमीन है साला ब्रोमो, क्लोरीन होता तो क्लोरो, आयोडीन होता तो आइडो, इस प्रकार से 2 में साला 2 ब्रोमो हो गया। और देखिएगा दूसरे नंबर में फिर आपका मेथेन भी है, तो मेथेन में एक हाइड्रोजन कम होता है तो मेथिल होता है, ठीक है। एथेन में एक हाइड्रोजन कम होता है तो एथिल होता है, प्रोपिल होता है, ब्यूटिल ऐसे होता है, तो एक हाइड्रोजन कम है साला मेथिल हो गया। तो 2 ब्रोमो 2 मेथिल दुए नंबर में सेला, और फिर सीधे से गिन दीजिए 1 2 3, तो 3 गो कार्बन होगा तो प्रोपेन, 3 गो कार्बन होगा तो प्रोपेन। नहीं समझ आया? फिर से देख लीजिएगा, 2 में है ब्रोमीन सेला 2 ब्रोमो, और दुए में आपका मेथिल है सेला 2 मेथिल, और सीधे आप दे दीजिए तो 3 गो सी है सेला कौन सी प्रोपेन, 4 गो सी रहता था ब्यूटेन, तो नाम इसका हो गया 2 ब्रोमो 2 मेथिल प्रोपेन इसका नाम हो गया, जो आपका ऊपर स्ट्रक्चर दिया है ना, नोमेनक्लेचर का चीज है। चलिए चलिए सातवां में देखिएगा, सातवां क्या क्वेश्चन कहता है। सात में कहता है कि इस देखिए आप देखिएगा क्वेश्चन कि R X plus N A I acetone की उपस्थिति में अभिक्रिया करके R I plus N X बना देता है। किस अभिक्रिया का उदाहरण है, कौन सा अभिक्रिया इसको बोलेंगे हम लोग। तो आपको टेंशन नहीं लेना कौन सा अभिक्रिया है, देखिए कौन सा अभिक्रिया है इसे, ठीक है। एक्स के जगह पर आप लोग क्लोरीन ब्रोमीन कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है। तो एगो व्यक्ति था जिसका नाम था फिनकेलस्टीन नाम करके कोई व्यक्ति था, उसने रिएक्शन करवाया था, एल्किल हैलाइड को रिएक्शन करवाया था सोडियम आयोडाइड के साथ। तो देखिए ये वाला तो मान लीजिए बदल बदलेगा, लेकिन ये सोडियम आयोडाइड तो फिक्स है ना, चूंकि नाम है तो वो फिक्स कोई धातु के साथ अभिक्रिया, कोई यौगिक के साथ अभिक्रिया करवाया होगा, तो उसने क्या किया था, एक कंपाउंड लिया था सोडियम आयोडाइड, उसके साथ रिएक्शन करवाया था किसका, तो एल्किल हेलाइड का। आर माने एल्किल, एक्स माने हेलाइड, तो इसके जगह पर कोई भी एल्किल वाला ग्रुप लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पर C H three C L, आप यहाँ पर चाहते हैं तो लिख सकते हैं C two H five C L, C two H five B R, C three H seven यहाँ पर बी आर, कुछ भी लिख सकते हैं। यहाँ पर दस गो जो एल्केन का ग्रुप होता है वो टोटल आप लोग लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो C H three C L, R के जगह पर सी एच थ्री लगा दिए, एक्स के जगह पर करा था सी एल या बी आर लगाइए, कुछ भी लगा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर लगा दिए, अभी फिक्स रहेगा एसीटोन की उपस्थिति में। आर के जगह पर सी एच थ्री था, चला सी एच थ्री लगा दिए, आई सेम टू सेम रहेगा, एन ए है एन ए, एक्स के जगह पर आपने सी एल लगाया था, चला यहाँ पर सी एल हो गया, तो हो गया। इसका नाम होगा कौन चीज, एन एस तो chloroethane, sorry chloromethane. Sodium iodide के साथ अभिक्रिया किया, किया तो बना दिया कौन चीज, एन से आइडोमेथेन, आइडोमेथेन या मेथिल आयोडाइड ना, और प्लस कौन चीज, लवण साल्ट बना दिया, ठीक है। इस रिएक्शन को मतलब एल्किल हैलाइड को सोडियम आयोडाइड के साथ अभिक्रिया कराते एसीटोन की उपस्थिति में तो बनता है कौन चीज, एल्किल हैलाइड बनता है। इस और इस अभी प्लस में साल्ट भी बनता है। इस अभिक्रिया को फिनकलेस्टिन रिएक्शन के नाम से जाना जाता है। फिनकलेस्टिन रिएक्शन पढ़ाए होंगे तो आप कॉपी उलट के देखिए, रिवाइज मारिए उसको, ठीक है। चलिए आठवां में आप देखिए, आठवां में क्या कहता है कि सी ओ एन एच थ्री का होल सिक्स सी एल थ्री का आईयूपीएसी नाम पूछ रहा है, आईयूपीएसी नाम। तो आईयूपीएसी नाम हमेशा जो होता है ना, से एकदम अंदर से अंदर जो लास्ट में डिजिट वहां से लिखता है। देखिए छह है तो छह को बोलेंगे हेक्सा, बोलिए छह को क्या बोलेंगे, हेक्सा। और ई एन एच थ्री है तो एन एच थ्री का नाम क्या होता है, एमीन। तो हो गया कौन चीज, हेक्सा एमीन। और सी मैंने क्या होता है, कोबाल्ट। कौन सी होता है, कोबाल्ट। तो हो गया हेक्सा एमीन कोबाल्ट। और कोबाल्ट तीन में होता है इसलिए यहाँ पर तीन दिया जाएगा। और क्लोरीन है तो लास्ट में जाकर क्लोरीन क्लोराइड होता है, तो आपका क्लोराइड हो गया। तो नाम हो गया हेक्सा एमीन कोबाल्ट क्लोराइड नाम हो गया, इसका नाम हो गया। तो ये आपको परीक्षा में आता ही आता है, ठीक है। इसका ऑक्सीडेशन नंबर भी आता है और कौन चीज, ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन नंबर भी फाइंड करने के लिए आ सकता है, या फिर ऑक्सीडेशन नंबर नहीं फाइंड करने के लिए आया तो इसका आपको आईयूपीएसी नामकरण बताने के लिए आता है। तीन गो रहेगा, तीन नंबर का, ठीक है। चलिए सवाल नंबर नौवां देखिए, आप देखिए स्क्रीन पर सवाल नंबर नौवां में क्या करा है कि F E S O four, सवाल देखिए F E S O four N S four का whole two S O four into six H two O को क्या कहेंगे, तो F E S O four into N S four का whole two S O four into six H two O का नाम है मोर लवण, मोर साल्ट। क्या बोलेंगे, मोर लवण बोलते हैं। लेकिन इसी में को पूछ देगा, सब द्विक लवण का उदाहरण है ना, डबल साल्ट का एक टॉपिक था, तो डबल साल्ट में आप लोग पोटास एलम, मोर लवण, क्रोम एलम ये सब पढ़ाए होंगे। तो उसी में द्विक लवण में इस ये सूत्र जो था ये आपका केमिकल फॉर्मूला है, मोर लवण का, मोर साल्ट का है। अब कभी कभी परीक्षा में फिटकिरी का भी पूछ देता है, तो K two S O four into L two S O four का होल थ्री इंटू चौबीस एच टू ओ। देखिए ये भी आपका द्विक लवण है, डबल साल्ट है, और ये आपका फिटकिरी का सूत्र है। किसका सूत्र है? फिटकिरी। तो ये भी पूछ सकता है कि फिट को पूछ देगा फिटकिरी का सूत्र क्या होता है, तो बता दीजिएगा K two S O four into L two S O four का होल थ्री इंटू चौबीस एच टू ओ, ठीक है। अच्छा पी वन नोट, अगला क्वेश्चन सवाल नंबर देखिएगा दस पर, दस पर स्क्रीन पर देखिए आप, P one naught minus X two, P one naught minus X two, P one minus P two, ये किस नियम को दर्शाता है, किसको ये किस क्या किस संबंध को दर्शाता है, तो ये राउल्ट का नियम को दर्शाता है। किसका? राउल्ट का नियम को दर्शाता है। अब आपको सवाल नंबर चौदह और सवाल नंबर पंद्रह दोनों बता दे रहे हैं, क्योंकि अगला क्वेश्चन जो आप देखिएगा ग्रुप बी में जाइएगा तो क्रिस्टलीय तथा क्रिस्टलीय ठोस में अंतर लिखें, ये आपको पढ़ाए होंगे नोट में देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा बारह, मोललता एवं मोलरता में अंतर लिखे, मोलरता एवं मोललता में अंतर लिखे, आप आसानी से बना सकते हैं। राउल्ट के नियम को लिखे बता दिए हैं। चौदह हम आपको बता रहे हैं, करा कि चौदह सवाल नंबर देखिएगा कि निम्नलिखित का ओएन ज्ञात करें, निम्नलिखित का का ओएन ज्ञात करें, oxidation oxidation number, find the oxidation oxidation number of the following, निम्नलिखित में से आपको ऑक्सीडेशन नंबर फाइंड करना है। तो आइए ऑक्सीडेशन नंबर हम आपको बता रहे हैं कि ऑक्सीडेशन नंबर कैसे बनता है, और सवाल जो सवाल नंबर जो पंद्रह है उसका एक एक एग्जाम्पल भी बता रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपना कॉपी में उतार सकते हैं और हमेशा खातिर आप नोट बना सकते हैं, हमेशा खातिर, ठीक है। तो इसको उतारिए, तब हम आपको सवाल नंबर चौदह और पंद्रह खाली दो मिनट में आपको क्लियर कराते हैं। इस प्रकार से केमिस्ट्री का Lecture-1 होगा ये। चौदह और पंद्रह जो हम आपको बताने के लिए बोले थे, ठीक है। तो सवाल नंबर चौदह में कह रहा है कि ओएन आपको निकालना ऑक्सीडेशन नंबर। तो देखिए ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकलता है ऐसे, ठीक है। तो कह रहा है कि सबसे पहले ऑक्सीडेशन नंबर हमेशा जो केंद्रीय परमाणु होता है, सेंट्रल एटम होता है, उसको एक्स मानना पड़ता है। इसमें जो सेंट्रल एटम होता है, जो ब्रैकेटवा देख रहे हैं इसके जस्ट बगल में आपका जो रहेगा उसको सेंट्रल एटम कहते हैं, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए कि अगर NaCl होता तो इसमें प्लस वाला हमेशा पार्ट जो होता है वो आपका सेंट्रल एटम होता है ना, ठीक है। तो चलिए अभी सेंट्रल एटम आपका कितना है, मतलब केंद्रीय परमाणु का है, CO है। तो इसे मान लीजिए लेट माना कि CO का ON, मान लीजिए CO का ON आपको कितना मानना होगा एक्स, ठीक है। तो ये जहां CO है ना बबुआ, उस जगह यहाँ पर एक्स लिखा जाएगा, और अगला में जाए से पहले आपको मानना पड़ेगा कि इसको CO को हम लोग मान लिए कौन चीज एक्स, और आगे में जैसे पहले प्लस कितना प्लस, और देखिए अमोनिया का अगर संयोजकता कोई पूछेगा, अमोनिया का संयोजकता, तो अमोनिया का संयोजकता आप लोग याद रखेंगे जीरो, क्या होता है जीरो ना, ठीक है। तो अमोनिया का क्या मान लीजिए जीरो, और गुना ये छह है अंक है, जितना सरल उतना दे दीजिए, और जो भी आपका पावर ऊपर रहेगा बराबर को उस साइड लिख दीजिए। फिर से समझ लीजिए, जो भी केंद्रीय पर ब्रैकेटवा के बगल में होगा केंद्रीय परमाणु होगा, इसको मान लेना है एक्स। अब आगे जाए से पहले क्या लिखेंगे प्लस, अमोनिया का मान लीजिएगा कितना, अमोनिया का आपको याद रखना पड़ेगा, अमोनिया का संयोजकता जीरो होता है, तो अमोनिया का जीरो हो गया। सटल एस कितना हो गया छः गुना में छः, अब जो भी ऊपर रहेगा प्लस तीन एस प्लस तीन, माइनस में रहता तो माइनस तीन, जो भी रहेगा नहीं रहेगा तो जीरो, वो आपको लिखाएगा, ठीक है। तो चलिए एक्स प्लस जीरो में कितना होता क्या होगा जीरो बराबर कितना तीन, यानी एक्स बराबर कितना हो गया तीन, आंसर हो गया। कोबा देखिए इसमें सी ओ सी एल बोले थे ना कि प्लस वाला होगा, तो यहाँ सी ओ का मान आएगा ना, तो लेट माना कि सी ओ का कौन सी ओ एन, सी ओ का ओ एन मानेंगे तो क्या होगा एक्स होगा, सी ओ का ओ एन एक्स होगा, तो यहाँ पर एक्स अगला में जैसे पहले क्या होगा प्लस, तो क्लोराइड। तो आपको एगो वैलेंसी टेबल बताए होंगे विद्यार्थी, यदि आप वैलेंसी टेबल नहीं देखे होंगे तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए और आप वैलेंसी टेबल को देखिए। तो क्लोराइड का हम बताए होंगे वैलेंसी टेबल कितना माइनस वन बताए होंगे, और अगला में जैसे पहले प्लस देंगे, ये अमोनिया का बताएं जीरो, पाँच सड़ल सला पाँच से गुना बराबर को करे जो ऊपर पावर में होगा वो लिखाएगा, तो दो हो गया यहाँ पर, तो एक्स प्लस माइनस कितना माइनस हो जाएगा, और जीरो में कितना तो क्या होता है जीरो बराबर दो, एन माइनस माइनस क्या प्लस में हो जाएगा, यानी एक्स बराबर तीन, और यही आपका फाइनल का हो जाएगा आंसर हो जाएगा विद्यार्थी। चलिए इसको थोड़ा सा देख लीजिए, यहाँ पर के फोर है ना, तो मान लेते हैं कि देखिए केंद्रीय परमाणु आपका एफ ही है, तो माना कि क्या होगा, माना कि या लेट भी माना कि एफ ई का ओ एन, एफ ई का ओ एन जो मानेंगे विद्यार्थी कौन सी एक्स, एफ ई का ओ एन का मानेंगे एक्स। अब इसका लिखिए पोटेशियम का, तो वैलेंसी टेबल में देखिए तो वन में आएगा, पोटेशियम का ऐसे भी संयोजकता वन होता है, आपको आना चाहिए, ठीक है। तो वन गुना चार प्लस अगला में जैसे पहले क्या होगा एक्स, और सी एन का होता है, आप देखिएगा सी एन साइनाइड जो होता है वैलेंसी टेबल में देखिएगा तो माइनस वन में होगा विद्यार्थी, तो अगला में जैसे पहले प्लस दे दिए, ये माइनस वन होगा, गुना में कितना छः, तो छः होगा बराबर क्या पर कुछ नहीं है तो क्या हो जाएगा जीरो, तो ये चार हो जाएगा प्लस एक्स छः एकम छः, तो ये माइनस छः बराबर क्या हो गया जीरो, यानी चार में से छः जाएगा तो माइनस दो, यानी एक्स बराबर बराबर को अगर जाएगा तो क्या होगा दो। चलिए सवाल ये तो आपको सवाल नंबर चौदह आप स्क्रीन पर देख लीजिएगा, क्वेश्चन कौन सी था कि आपको ओ एन निकालना था, मैंने ऑक्सीडेशन नंबर तो निकाल कर दिखा दिया ऑक्सीडेशन नंबर। सवाल नंबर पंद्रह में आपको कह रहा है कि एगो हंसडीकर रिएक्शन का उदाहरण दीजिए और एक फिनकलस्टीन रिएक्शन का उदाहरण दीजिए। तो हंसडीकर रिएक्शन का उदाहरण देखिए, यहाँ पर फॉर्मेट हम लिखे R C double O A G हो गया सिल्वर एसीटेट, सिल्वर एसीटेट ना, ब्रोमीन के साथ अगर सिल्वर एसीटेट को ब्रोमीन के साथ अभिक्रिया करा रहे हैं कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति में, और तो यहाँ पर कौन सी एल्किल ब्रोमाइड माने एल्किल हेलाइड है, और प्लस कौन सी C O two plus A G B R बन रहा है, बस में करें ऐसे सिल्वर ब्रोमाइड बन रहा है विद्यार्थी। तो एल्किल सॉरी ये सिल्वर एसीटेट था और यहाँ पर हाइड्रोजन रहेगा और सिल्वर को यहाँ पर तो उपस्थिति में रहेगा कार्बन टेट्राक्लोराइड, और ये आपको एल्किल हेलाइड है, एल्किल हेलाइड। तो देखिए यहाँ पर आपको आर के जगह पर एक एक हाइड्रोजन कम करके हम बताए हैं, सब नोट निकाल के देखिए आप लोग, C H three C double O A G एक कम करके लगाना हाइड्रोजन ना, अगर यहाँ मेथेन है तो मेथिल, एथेन होता है तो एथिल, ऐसे करके मान लीजिए सी टू ए सिक्स होता है एथेन का सूत्र, तो लगाते तो एक हाइड्रोजन कम करके यहाँ पांच वाला लगाते तो वही आर के जगह पर खाली ईरा लिख दिए, बाकी उतार दिए हैं।
और इसी रिएक्शन को हम लोग बोलते हैं हंसडीकर रिएक्शन। क्या बोलेंगे? हंसडीकर रिएक्शन। अब फिर कोलेस्ट्रॉल तो बताइए दिए हम आपको। तो इस प्रकार से मैंने आपको एक वीडियो का दिया, केमिस्ट्री का Lecture-1 मैंने बताया विद्यार्थी, जो आप परीक्षा तक आप आसानी से देख सकते हैं, ठीक है। और इसी प्रकार का रेगुलर यदि वीडियो पाना चाहते हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं फिर अगले नए वीडियो में एक नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।